चलिए तो आज देखने वाले हैं would के यूजेस, बेसिक से लेकर एडवांस तक। कंप्लीट जो यूजेस है ना would के, वो शुरुआत से लेके एडवांस तक, जो बेसिक है और एडवांस लेवल के हैं। ये जो would है ना, would मॉडल, इससे बहुत सारे कंफ्यूजन क्रिएट होते हैं। मतलब इसको हम कैसे कैसे यूज़ करें। ठीक है, हमको पता है polite request के लिए, मोर पोलाइटनेस के लिए इसका यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी हम कई बार देखते हैं तातेती के सेंस में, कंडीशनल सिचुएशन के सेंस में इसका यूज़ किया जाता है, तो हम कैसे समझें। तो यहाँ पर सिंपल वे में मैंने आपको कंप्लीट यूजेस बताए हैं, मतलब बताने वाली हूँ मैं, तो उनको सीखें। आपको एक बार अगर आप उनको सीखेंगे तो एक बार में तो जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होगी, मतलब समझ में नहीं आता है। जब हम रिपीट करते हैं ना, आपने काफ़ी बार रिपीट कर लिया है, would को सीखा है आपने, कई जगह जाकर सीखा है किताबों से, लेकिन यहाँ पर मैं बहुत सिंपल वे में सिखाने वाली हूँ। तो आप कंप्लीट और वीडियो देखें और सीखें। देखें would का जो हम यूज़ है ना, कंफ्यूज तो करता है, मैंने बोला कि बड़ा कंफ्यूजन वाला ये जो मॉडल है। यहाँ पर would का यूज़ हम पास्ट हैबिट के लिए करते हैं, करता था, करती थी, इस सेंस में है ना। हिंदी के जो वाक्य होंगे ता था, ती थी, ते थे से एंड होंगे, तो उससे हमको पता चल जाता है ये पास्ट हैबिट होती है। तो अभी डिटेल में सीखेंगे, थोड़ा सा मैं यहाँ पर बता रही हूँ। कर्ता के सेंस में हम करते हैं, जहाँ पर हम कल्पना करते हैं, पॉसिबिलिटी होती है प्रेजेंट और फ्यूचर की, गागेगी के सेंस में हम would का यूज़ करते हैं। आप कुछ आ, मैं पसंद करूँगा, करूँगी या कुछ चाहूँगा, इस तरीके की जो डिज़ायर होती है वहाँ पर भी हम would का यूज़ करते हैं। नरेशन में, नरेशन में नरेशन में क्या होता है, पास्ट में जब फ्यूचर की बात की जाए ना, तब भी हम would का यूज़ करते हैं। प्रपोजल के लिए, ऑफर के लिए, polite request के लिए हम would का यूज़ करते हैं। ये सिंपल सिंपल यूजेस है। उसके बाद would be का क्या सेंस निकलेगा, क्या यूज़ होगा, किस तरीके की वर्ब आएगी, would have का, would have been का, would have had का, और कंडीशनल सेंटेंसेस में, कंडीशनल सेंटेंसेस में क्या कंडीशनल मूड शो होगा, वो भी would के हेल्प से हम सीखने वाले हैं। देखें यहाँ पर एक चीज़ और जान लें, जो would और हैड है ना, would और had have the same short form, ये इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है, would की भी सेम होती है, मतलब would और हैड दोनों की सेम होती है, एक ही होती है इस तरीके से। जैसे यहाँ पर लिखा है ना, ये ही के बाद में ये इसकी डी जो लिखा है ना, डी को या तो ही would पढ़ेंगे या फिर ही हैड पढ़ेंगे। यहाँ पर फिनिश्ड लिखा है ना, तो हैड पढ़ेंगे, यहाँ पर ही हैड फिनिश्ड, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर देखें, हम हैड पढ़े या फिर would पढ़ें तो सेम है, इनका जो कॉन्ट्रैक्टेड ग्रुप है, जो शॉर्ट फॉर्म है, तो he would like coffee, like से आप पहचान जाएंगे ये would होगा। यहाँ पर फिनिश्ड है ना, तो हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है इस तरीके से। तो ये बस थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है कि would और हैड की जो शॉर्ट फॉर्म होती है सेम होती है। चलिए अभी यहाँ से हम शुरू करते हैं would के कंप्लीट यूजेस सीखने। तो आपका जो कॉन्सेप्ट है ना ये क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैं बताऊंगी ही इतनी ईजी तरीके से। देखें, यहाँ पर सबसे पहला जो यूज़ है would का, करता था के सेंस में मैंने बताया पास्ट हैबिट के लिए हम ता था, ती थी, ते थे ऐसे वाक्यों की एंडिंग होगी, वहाँ पर आप समझ जाएंगे यहाँ पर would का यूज़ किया जा रहा है पास्ट हैबिट के लिए। पास्ट में कोई रिपीटेड एक्शन हम किया करते थे तो यहाँ पर हम यूज्ड टू का भी यूज़ करते हैं, जैसे आपको पता ही होगा, तो उसी सेंस में आप would का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि उन दिनों में गिटार बजाया करता था, तो करता था से आपने पहचान लिया, आप यूज्ड टू या फिर would का यूज़ करेंगे। तो those days I would play guitar, तो would का समझ में आ गया पास्ट हैबिट के लिए, पास्ट में कोई काम किया करते थे ना उसके लिए। यहाँ पर देखिए I would play the tennis, मैं टेनिस खेला करता था। कब? When I was a child, जब मैं बच्चा था तब मैं टेनिस खेला करता था। तो पहला यूज़ तो सिंपल है, every summers, every summer we, अब यहाँ पर देखें would की शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है, शॉर्ट रूप है। Every summer we would go to the sea side, मतलब जाया करते थे सी साइड में एवरी समर, गर्मियों में, ठीक है, हर गर्मियों में। अब यहाँ पर would का पहला यूज़ क्लियर हो गया। नेक्स्ट यूज़ देखें, would के साथ अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है तो कर्ता का सेंस देता है, कर्ता का सेंस देता है। इसके लिए आपको आने चाहिए कंडीशनल सेंटेंसेस। ये जो कंडीशनल सेंटेंसेस है ना, इनको भी बहुत ईजी वे में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। तो would को जब सीखते हैं ना, उससे पहले आपको कंडीशनल सेंटेंसेस को, आ, जो स्ट्रक्चर है ना उनको बनाना आना चाहिए। क्या फॉर्मूला है, क्या सेंस निकलता है, क्या वहाँ पर कल्पना की जाती है, इमेजिनेशन किया जाता है, कौन सी पॉसिबल सिचुएशन होती है, कौन सी इम्पॉसिबल सिचुएशन होती है। बहुत सिंपल वे में मैंने आपको सिखाया है। इससे जो प्रीवियस क्लास है ना उसमें तो आप सीख सकते हैं। अगर वो आते हैं ना आपको, तो यहाँ पर इस would को सीखने में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। तो जो मेन प्रॉब्लम यही है कि आपको कंडीशनल सेंटेंसेस का जो स्ट्रक्चर होता है, सिचुएशन होती है, वो क्लियर नहीं होती है, इसलिए आप would में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो टाइप टू के जो कंडीशनल सेंटेंसेस है ना, वहाँ पर आप would प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ would का यूज़ करेंगे ना, तो कर्ता का सेंस जाएगा। अब ये इसका स्ट्रक्चर है कंडीशनल सेंटेंसेस का, यहाँ पर हम would का यूज़ करते हैं। तो इफ़ वाला जो सेंटेंस होता है ना, यहाँ पर दो सेंटेंसेस होते हैं, इफ़ वाला क्लोज होता है, यहाँ पर रिजल्ट वाला क्लोज होता है, ये कंडीशन वाला। तो यहाँ पर इसको तो आप सिंपल पास्ट में बनाएंगे, ये फॉर्मूला है, ठीक है, ये एज इट इज़ ऐसे ही, आ, बनाया जाता है, मैंने खुद से नहीं बनाया, इंग्लिश में यही फॉर्मूला है। यहाँ पर would है, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। जैसे यहाँ पर एक सेंटेंस देखें, अगर तुम पढ़ते, तो यहाँ पर ता ते ती से एंड होगी दोनों सेंटेंसेस की। अगर तुम पढ़ते तो पास होते, अगर तुमने पढ़ाई की होती ना तो तुम पास होते। तो यहाँ पर पहली कंडीशन है ना, अगर तुम पढ़ते तो ये कंडीशन है अगर से यानी इफ़ से शुरू होने वाले जो सेंटेंसेस होते हैं। तो इफ़ यू स्टडीड, यू के बाद में स्टडीड जो है ना, यहाँ पर सिंपल पास्ट टेंस है ना, यानी वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। फिर नेक्स्ट कॉमा लग के जो दूसरा सेंटेंस बना है ना, ये इस कंडीशन का रिजल्ट है। तो तुम क्या होते अगर पढ़ाई की तो की होती तो you would pass, तो तुम पास होते। Would के बाद यहाँ पर पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो ऐसे कंडीशनल सेंटेंसेस में कर्ता ता तेती के सेंस में, कर्ता करती या करते के सेंस में यहाँ पर हम Would का यूज़ करते हैं। तो इसके लिए आपको कंडीशनल सेंटेंसेस क्लियर होने चाहिए। अगर तुम खेलते तो जीतते, अगर तुमने खेला होता ना, अच्छा परफॉर्म किया होता ना, तभी तो तुम जीतते ना। तो अगर ये कंडीशन वाली सेंटेंस है ना, इस सिचुएशन को आप लिखेंगे सिंपल पास्ट में, इफ़ यू प्लेड, खेलने की सेकंड फॉर्म और सिंपल पास्ट टेंस, ठीक है। ये स्ट्रक्चर ऐसा ही बनता है। ऐसे ही आपको वर्ब वर्ब की जो फॉर्म्स हैं उनको सेट करना पड़ेगा, यानी सिंपल पास्ट में बनेगा ऐसे सिचुएशन में, ऐसी कंडीशन में। तो जीतते, ये होता तो ये होता, ठीक है। You would win, तो Would हो गया यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी तो जीतते। तो रिजल्ट में यहाँ पर हम Would का यूज़ करते हैं, ठीक है। आज मैं खेलता लेकिन मुझे ज़रूरी काम है, आज मैं खेलता लेकिन मुझे ज़रूरी काम है, टुडे I would play, आज मैं खेलता लेकिन क्या है, मुझे ज़रूरी काम है, but I have important work. तो यहाँ पर भी खेलता, I would play, तो ता तेती के सेंस में हम यूज़ करते हैं Would प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का। अगर मेरे पास पैसे होते तो होने के सेंस में यानी पोजेशन वाले सेंस में भी ये जो अगर वाले इफ़ वाले सेंटेंसेस है ना, कंडीशनल सेंटेंसेस, इनका भी तो फॉर्मूला है, ठीक है। यहाँ पर हम हैड का यूज़ करेंगे, यानी सिंपल पास्ट ही यूज़ कर रहे हैं, और यहाँ पर Would का यूज़ करेंगे रिजल्ट वाले सेंटेंस में, रिजल्ट वाले क्लॉज में। अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं कार ले लेता, होते तो लेता, नहीं है मेरे पास पैसे और नहीं ली है मैंने car. If I had money I would buy a car. तो यहाँ पर भी हम क्या कर रहे हैं, कोरी कल्पना कर रहे हैं। कंडीशनल टाइप टू में Would का इस तरीके से यूज़ होता है। तो ये सेंस समझने के लिए आपको कंडीशनल सेंटेंसेस है ना, उनका, उनका यूज़ करना आना चाहिए, उनके स्ट्रक्चर फॉर्मूले आपको आने चाहिए, जो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए हैं बहुत ही सिंपल वे में। अब देखिए यहाँ पर Would का अगला जो यूज़ है गा गेगी के सेंस में होगा। प्रेजेंट और फ्यूचर की हम संभावना बताते हैं ना, पॉसिबिलिटी प्रेजेंट टाइम की और फ्यूचर टाइम की, तब हम Would का यूज़ करते हैं। गा गेगी का इसका सेंस निकलता है हिंदी में, जैसे कि यहाँ पर लिखा है या अनिश्चितता दिखाने के लिए, अनसर्टेनिटी। जैसे कि सेंटेंस देखें, मुझे लगता है कि वह आज नहीं आएगा, मतलब यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखाई जा रही है आज यानी कि प्रेजेंट की, और फ्यूचर की भी दिखाई जाती है। मुझे लगता है कि वह आज नहीं जाएगा, आएगा नहीं जाएगा, तो गा से एंडिंग हो रही है, तो गा से होने से यहाँ पर जो है श्योर नहीं है, पॉसिबिलिटी, यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखाई जा रही है, संभावना दिखाई जा रही है। तो मतलब आप जो गागेगी के सेंस में यहाँ पर विल का यूज़ नहीं करेंगे। संभावना जब बताई जाती है प्रेजेंट और फ्यूचर की, वहाँ पर विल की जगह आप Would का यूज़ करेंगे। जैसे कि मुझे लगता है आई थिंक मुझे लगता है कि वह आज नहीं जाएगा, he will not go today, he will not go today. अगर मैंने यहाँ पर विल का यूज़ किया, मुझे लगता है कि वह आज नहीं जाएगा, तो इसका मतलब है I am sure not possibility. यहाँ पर श्योरिटी दिखाई जाएगी अगर आप विल का यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पर बता रही हूँ वुड का यूज़, ठीक है। तो अगर आप विल लगा देंगे ना तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी नहीं झलकेगी, पॉसिबिलिटी का सेंस नहीं झलकेगा, ठीक है, पॉसिबिलिटी वाली फीलिंग नहीं आएगी। तो I think he will not go today, तो मैं श्योर हूँ कि वो आज नहीं जाएगा। अगर मुझे संभावना दिखानी है ना तो आपको वुड का यूज़ करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि वह आज नहीं जाएगा, इस गा के सेंस में देखें, अब देखिए I think he would not go today, तो यहाँ पर नॉट श्योर मतलब मुझे श्योरिटी नहीं है। अगर श्योरिटी है तो हम विल का यूज़ करेंगे, ठीक है। श्योरिटी नहीं है, पॉसिबिलिटी है, संभावना है, तो प्रेजेंट और फ्यूचर की पॉसिबिलिटी के लिए हम वुड का यूज़ करते हैं, न कि विल का। विल में जो है श्योरिटी कंफर्म होता है, ठीक है, सर्टेनिटी होती है, निश्चितता होती है, और वुड में अनसर्टेनिटी होती है, अनिश्चितता होती है। मुझे यकीन है आज बारिश होगी, तो प्रेजेंट की संभावना है, पॉसिबिलिटी है कि मुझे लगता है ऐसा, तो I am, I am sure it will rain today. अगर मुझे लगता है, मैं श्योर हूँ, तो यहाँ पर सर्टेनिटी दिख रही है कि I am sure, मैं श्योर हूँ कि आज बारिश होगी, तो यहाँ पर विल का यूज़ किया है। लेकिन यहाँ पर मैंने बोला कि मुझे लगता है आज बारिश होगी, ऐसा सेंस निकलेगा ना, तो I think it would rain today, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी झलकेगी। अगर आप श्योर है कि आज बारिश होगी तो यहाँ पर श्योरिटी के लिए विल का यूज़ करेंगे और अनिश्चितता, पॉसिबिलिटी, संभावना के लिए आप वुड का यूज़ करेंगे प्रेजेंट और फ्यूचर की। तो I think मुझे लगता है कि ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। पॉसिबिलिटी वाला सेंस आपको समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। अब नेक्स्ट चलिए, गा गेगी के सेंस में ही वुड का यूज़ होगा। यहाँ पर ये फिक्स स्ट्रक्चर होता है, I would like to, यहाँ पर चाहूँगा या पसंद करूँगा का सेंस निकलता है। देखिए गा ही आ रहा है लास्ट में, ठीक है। अब वांट होता है चाहना, वांट का मतलब होता है चाहना, तो चाहने वाला सेंस आता है, चाहने वाला। लेकिन यहाँ पर चाहूँगा या पसंद करूँगा ऐसे वाक्य की एंडिंग होगी और ये फिक्स्ड फ्रेमिंग, अ, फ्रेम है इस स्ट्रक्चर का, मतलब फिक्स्ड ऐसा का ऐसा ये बना हुआ है। अब यहाँ पर सेंटेंस देखें, आज मैं पढ़ना चाहूँगा, मैं कोई काम करना चाहूँगा या पसंद करूँगा, उसमें आप यूज़ कर लेंगे I would like to. तो I would like to study, मैं पढ़ना चाहूँगा। अगर ये हम ऐसे बोलेंगे ना कि मैं आज मैं पढ़ना चाहता हूँ, ऐसे बोलेंगे चाहता हूँ, चाहती है, ऐस, इस सेंस में, तो आप वांट टू का यूज़ करेंगे, आई वांट टू स्टडी। तो इनमें थोड़ा सा ही डिफरेंस है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। कोई भी काम आप करना चाहेंगे I would like to, कोई भी काम आप करना चाहते हैं आई वांट टू, इस तरीके से।
जैसे कि आज मैं पिज़्ज़ा खाना चाहूँगी, I would like to eat pizza, ठीक है, और मैं आज पिज़्ज़ा खाना चाहती हूँ, I want to eat pizza. तो इस तरीके से वांट टू और वुड लाइक टू में आप डिफरेंस समझ गए होंगे। चलिए, कोई भी काम आप करना चाहेंगे या पसंद करेंगे के सेंस में I would like to का यूज़ करेंगे। वुड का यहाँ पर यूज़ समझ में आ गया। नेक्स्ट है वुड का गा गे गी के सेंस में ही पास्ट रूप में इसका यूज़ होता है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच में। जैसे डायरेक्ट से हम इनडायरेक्ट स्पीच और सेंटेंस बनाते हैं ना उस समय, जैसे यहाँ पर दे रखा है he said that he would win, उसने कहा था कि वो जीतेगा, यानी कि पास्ट में, पास्ट में अगर फ्यूचर की बात की जाती है गा गेगी का सेंस निकलता है। जैसे कि उसने कहा कि वह जीतेगा, गा का सेंस निकल रहा है तो वहाँ पर आप वुड का यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पर है he said that he would study, उसने कहा था, उसने बात पास्ट में कही थी कि वो क्या करेगा, वो स्टडी करेगा, वह पढ़ेगा। तो यहाँ पर एक तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं, और एक यहाँ पर सेड है ना, तो सेड यहाँ पर पास्ट फॉर्म है, तो हम भी यहाँ पर विल का वुड पास्ट फॉर्म लगाएंगे, यानी कि पहला सेंटेंस ही पास्ट में है तो इसको भी तो पास्ट बनाएंगे ना, तो इस तरीके से विल का वुड हो जाएगा। तो ये एक सेंस निकलता है पास्ट रूप में वुड का यूज़ किया जाता है, तो विल का पास्ट रूप वुड होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट यूज़ देखें, वुड का अगला इस्तेमाल है गा गे गी के सेंस में। तो सेंस तो इसका गा गे गी गी यही, गा गे गी यही वाला निकलेगा, ठीक है। प्रपोजल, ऑफर्स और polite request के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर भी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं ना, प्रश्नवाचक वाक्य, ठीक है, प्रश्न किया जाता है इस तरीके से कि would you like to, would you, would you please, would you please या वुड यू लाइक टू, क्या आप ये करना चाहेंगे, क्या आप ऐसा करना पसंद करेंगे। प्रपोजल, ऑफर्स और पोलाइटनेस के लिए आप इसका यूज़ कर लेंगे। ये सिंपल है। जैसे कि क्या तुम मेरे साथ आना चाहोगे, आप उसको सामने वाले को ऑफर दे रहे हैं, प्रपोजल दे रहे हैं, आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। जो बंदा बोल रहा है उसी के ऊपर डिपेंड है कि वो उस बात को ऑफर में प्रेजेंट कर रहा है या फिर प्रपोजल में प्रेजेंट कर रहा है, तो वो सेंस उसके ऊपर है जो बोलने वाला है। तो क्या तुम मेरे साथ आना चाहोगे, आना पसंद करोगे, would you like to come with me. तो इस तरीके से आप पोलाइटनेस के साथ ऐसा पूछ सकते हो सामने वाले से। Would you like to help me, क्या आप मेरी मदद करना पसंद करोगे, इस तरीके से। यहाँ पर देखिए would for polite request and questions के लिए यूज़ करते हैं। जैसे would you open the door please, आप पोलाइटनेस से सामने वाले को कह सकते हैं कि क्या आप दरवाज़ा खोलेंगे, कृपया करके, कृपया करके आप दरवाज़ा खोलेंगे। तो मोर पोलाइटनेस देन आप अगर ऐसे बोलेंगे ना ओपन द डोर प्लीज़, ये ऐसे बोलने से ज़्यादा आप, अ, उसको पोलाइटनेस के साथ, नम्रता के साथ बोलने के लिए वुड का यूज़ कर सकते हैं। क्लियर है? अब देखिए, नहीं तो आप ऐसे बोलेंगे ओपन द डोर प्लीज़, तो पोलाइटनेस दिखाने के लिए ज़्यादा would you open the door please इस तरीके से बोलते हैं।
आपने सामने वाले से पूछा क्या आप मेरे साथ चलोगे, तो आपको इसको दो सेंस में पूछ सकते हैं, would you go with me या फिर will you go with me. अगर आपको मोर पोलाइटनेस दिखानी है ना तो आप would का यूज़ करेंगे, नहीं तो आप ऐसे बोलेंगे कि आप मेरे साथ चलोगे, will you go with me, नहीं तो पोलाइटनेस के लिए would you go with me. तो ये डिफरेंस है। Would you know the answer, क्या आप आंसर जानते हैं, would you know the answer, politeness के लिए, मोर पोलाइट के लिए आप ऐसे बोलेंगे, नहीं तो आप ऐसे बोलेंगे do you know the answer, क्या आप आंसर उत्तर जानते हैं, जवाब जानते हैं, इस तरीके से। तो मोर पोलाइटनेस के लिए आप would का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब अगला यूज़ देख लेते हैं। Would be, would be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाती है ना, तो ये तो आपको पता ही है, वर्ब की थर्ड फॉर्म इस तरीके से मॉडल्स में बी लगकर आ जाता है ना, तो वो सेंटेंस पैसिव में बन जाता है। जहाँ पर हम काम को ज़्यादा वैल्यू देते हैं, काम को वहाँ पर, आ, जो स्टार्टिंग में एक्सप्रेस किया जाता है, बताया जाता है। हिंदी में इसका सेंस निकलता है किया जाता, किया जाता, इस तरीके का ये सेंस निकलता है। और इसका यूज़ भी हम कंडीशनल सेंटेंसेस में देखिए, would जो है ना बहुत ज़्यादा पोलाइटनेस के लिए, रिक्वेस्ट के लिए, ऑफर के लिए, प्रपोजल्स के लिए, ये जो अभी यूजेस हमने सीखे। और दूसरा जो इसका यूज़ है ना कंडीशनल सेंटेंसेस में भी बहुत ज़्यादा है, तो इससे थोड़ा कन्फ्यूज़न बना रहता है कि हम कहाँ कहाँ पर would का यूज़ करते हैं। तो ये जो पैसिव है यहाँ पर कंडीशनल सेंटेंसेस में दिया गया है। ये जो इसका स्ट्रक्चर होगा ना ये ऐसे होगा, इफ़ लगेगा और वर लगेगा, जो भी सब्जेक्ट आएगा इससे पहले वर से पहले सब्जेक्ट और उसके बाद ऑब्जेक्ट आपको पता है लगाना पड़ेगा। तो ये स्ट्रक्चर है वर वाला। फिर ये कंडीशनल है, ठीक है, यहाँ पर शर्त रखी जाएगी, ये ऐसे बनेगा। और जो इसका दूसरा क्लॉज है ना वो would के साथ, would के साथ वी वन के रूप में यूज़ किया जाता है। तो इसका हम पैसिव बनाते हैं would be plus V three कर कर, ठीक है, इसी का हम पैसिव बनाते हैं। ये कंडीशनल सेंटेंसेस का फॉर्मूला है। अब देखें सेंटेंस है, अगर यहाँ पर देखें सेंटेंस, अगर तुम चोर होते तो मैं तुम्हें पीटता, अगर तुम ऐसे होते, चोर होते तो पीटता। तो इसको पहले एक्टिव में बनाएंगे, पैसिव में बाद में, ये पैसिव में नहीं है, एक्टिव में होगा। यहाँ पर बी हटा दें और ये I N G भी हटा दें। तो यहाँ पर है अगर तुम चोर होते तो मैं तुम्हें पीटता, तो if you were a thief, you के बाद में वर लगा है तो आई भी होता है ना सब्जेक्ट, तो भी यहाँ पर वर लगता है। ये फिक्स स्ट्रक्चर है। अब I would, I would beat you, इस तरीके से हमने बनाया। ये जो फॉर्मूला है ना, I would beat you, if you were a thief I would beat you, ये एक्टिव में बन जाता है। अब इसी को हम पैसिव में बनाते हैं ना, तो would be लगाकर जो वर्ब होगी वो थर्ड फॉर्म में आ जाएगी। जैसे कि अगर तुम चोर होते तो मेरे द्वारा तुम पीटे जाते, तो ये वाला पैसिव में है। अगर तुम चोर होते तो मेरे द्वारा तुम पीटे जाते, यानी मेरे द्वारा कोई काम किया जाता किसी के द्वारा, तो उसको पैसिव में बनाया है। इसी को, इसी कंडीशनल सेंटेंस को, if you were a thief you would be beaten, you would be beaten by me, by me. तो यहाँ पर देखिए would फिर बी और ये बीटन वर्ब की थर्ड फॉर्म, नहीं तो हम would के बाद में बीट लिखेंगे ये वाले स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, कंडीशनल सेंटेंसेस के अकॉर्डिंग। ये टाइप टू वाले कंडीशनल सेंटेंसेस है जहाँ पर हम कल्पनाएं करते हैं।
अब एक और सेंटेंस देखिए, यहाँ पर ऐसे दिया है, ये एक्टिव में, ये पैसिव में। एक्टिव में बनाएंगे, इफ आई वर यू, अगर मैं तुम होता, तो देखिए यहाँ पर आई के बाद में वॉज नहीं लिखा है, वर लिखा है, क्योंकि ये फिक्स स्ट्रक्चर ऐसा ही रहता है, ग्रामर का रूल है। अब यहाँ पर इफ आई वर यू, अगर मैं तुम होता तो I would buy this car, तो मैं इस कार को खरीदता अगर मैं तुम होता। ये एक्टिव में बना, वुड के बाद में वी वन। अब इसी को हम पैसिव में बनाएंगे तो would be के बाद में ये थर्ड फॉर्म लग गई बॉट की। इफ आई वर यू, ये एज इट इज रहेगा, तो दिस कार, पहले हम पैसिव में बना रहे हैं ना, तो इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं, तो this car would be bought by me. समझ में आ रहा होगा, एक दो बार, आ, ध्यान से देखें और फिर सीख, आ, आप समझ पाएंगे इसको, नहीं तो बड़ा टफ लगता है स्टार्टिंग में अगर आप बिगनर हैं तो। बार बार रिपीट करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे तो समझ में आएगा, धीरे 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 आता है, एकदम से नहीं आता है। तो if I were you this car would be bought by me, तो would be और बॉट ये पैसिव बना दिया गया है, कंडीशनल सेंटेंसेस है ना टाइप टू वाले उनका। अब यहाँ पर और है, if I were a police, अगर मैं पुलिस होता, I would arrest all criminals, तो मैं क्या करता, सारे क्रिमिनल्स को अरेस्ट कर लेता। तो ता तेती से ही वाक्य की एंडिंग होगी, ये एक्टिव में है। अब इसी का पैसिव बनाएंगे तो would be, would be लग जाएगा और फिर अरेस्टेड थर्ड फॉर्म, तो ये तो एज इट इज आएगा। If I were a police, अगर मैं पुलिस होता, पुलिस होता तो ऑल क्रिमिनल्स, यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएंगे ना, क्योंकि यहाँ पर काम को महत्व ज़्यादा दिया जाता है, तो all criminals would be arrested किसके द्वारा, बाय मी। तो इस तरीके से यूज होगा। अब एक और है, इसी कंडीशनल सेंटेंसेस में जब पोजेशन की बात आती है तो हम हैड का यूज़ करते हैं, इफ वाले सेंटेंस में हैड का और वुड के साथ वी वन का यूज़ करते हैं। जैसे कि अब इसको भी हम जब पैसिव में बनाएंगे तो ऐसे बनेगा, if I had enough money, अगर मेरे पास काफ़ी पैसा होता ना, तो I would buy a big house, मैं एक बड़ा घर खरीदता। ठीक है, पैसा होता तो बहुत सारा खरीदता, ये काम करता, ये कंडीशन है और ये रिजल्ट है, पैसे होने के बाद मैं घर खरीदता, कल्पना कर रहा हूँ, कर रही हूँ, ये एक्टिव है। अब इसी को हम पैसिव बनाएंगे, if I had enough money, ये तो एज इट इज़ रहेगा, अगर मेरे पास बहुत पैसा होता तो a big house would be bought by me, एक बड़ा घर मेरे द्वारा खरीदा जाता, एक बड़ा घर मेरे द्वारा खरीदा जाता, मेरे द्वारा एक बड़ा घर खरीदा जाता। इस तरीके से कैसे भी आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। एक और सेंटेंस देखिए, इफ आई हैड मनी, अगर मेरे पास पैसे होते, तो यहाँ पर देखिए कंडीशनल का, अ, स्ट्रक्चर यहाँ पर चल रहा है, ठीक है, उसको पैसिव में बना रहे हैं हम, वुड का यूज़ करके कैसे बना रहे हैं। तो इफ आई हैड मनी, अगर मेरे पास पैसे होते तो I would buy a car, तो मैं कार खरीदता, एक्टिव में है, इसी को पैसिव में बनाएंगे, ये वुड है तो would be और थर्ड फॉर्म आ जाएगी। If I had money a car would be bought by me, मतलब मेरे द्वारा एक कार खरीदी जाती, ये काम किया जाता। तो मुझे लग रहा है समझ में आ गया होगा।
अगर आप बिगनर हैं ना तो थोड़ी बहुत तो परेशानी होगी आप, लेकिन एक दो बार, मतलब एक दो दिन भी अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं ना तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना क्लियर हो जाएगा। अब चलिए, would be, would be का होता के सेंस में state of being, imagination, would be का कैसे, जैसे कि इफ़ आ जाएगा और वर वाले सेंटेंसेस में, स्टेट ऑफ बीइंग वाले में, यानी कि आप कुछ होते कहीं होते के सेंस में, तो यहाँ पर भी वर लगेगा। ये भी इमेजिनेशन होती है, कल्पना होती है, would be, और यहाँ पर जो भी आप होते हैं ना, वर्ब नहीं आएगी, कुछ भी होते इसके बाद, यहाँ ठीक है। देखिए सेंटेंस, यदि मैं राजा होता तो महल में होता, यहाँ पर मैं कहीं होता, ऐसे सेंस में would be का यूज़ करते हैं, कंडीशनल सेंटेंसेस में टाइप टू में करते हैं। यदि मैं राजा होता तो महल में होता, if I were a king, तो वर का यूज़ हुआ है, जैसे मैंने बताया फिक्स स्ट्रक्चर है, वॉज का यूज़ नहीं होता, वर का यूज़ होता है जहाँ पर कल्पना की बात की जाती है, काल्पनिक बातों में। If I were a king, अगर मैं एक राजा होता तो I would be in palace, तो मैं किसमें होता, एक पैलेस में होता। तो कहीं पर होते के सेंस में would be लगा हुआ है, would be के बाद यहाँ पर कोई वर्ब नहीं आएगी, कोई कहीं पर है इस सेंस में। अब देखें अगला सेंटेंस देखें, यदि मैं तुम होता, if I were you, यदि मैं तुम होता तो एक डॉक्टर होता, I would be a doctor. तो डॉक्टर होना भी यहाँ पर कोई काम नहीं है, ऐसी मैं कल्पना कर रहा हूँ या कर रही हूँ कि अगर मैं तुम होता ना तो मैं क्या होता, एक डॉक्टर होता। तो यहाँ पर भी कोई कल्पना की जा रही है, तो इमेजिनेशन यहाँ पर ऐसे कंडीशनल सेंटेंसेस में कल्पना करने वाले ये जो सेंटेंसेस है ना, यहाँ पर भी हम ऐसे यूज़ करेंगे। और ये इसका स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पर वर लगता है इफ़ वाले सेंटेंस में, और यहाँ पर would be लगकर जो भी आप होते या कहीं होते के सेंस में वो आपको लिख देना है। तो ये would be का यूज़ होता है होता के सेंस में, होता, ऐसे एंडिंग होगी वाक्य की होता। अब would be के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग जाता है तो सेंस जाएगा रहा होगा, प्रेजेंट टाइम में पॉसिबिलिटी, यानी कि प्रेजेंट टाइम में कोई कुछ कर रहा होगा, इस सेंस में हम would be का यूज़ करते हैं। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग जाता है, जैसे कि वह खेल रहा होगा। तो यहाँ पर मैं पॉसिबिलिटी दिखा रही हूँ कि कोई अभी प्रेजेंट टाइम में कोई कुछ कर रहा होगा, तो वहाँ पर मैं will be, will be नहीं लगाऊंगी, तो ऐसे बनाऊंगी जैसे कि यहाँ पर अगर आप ज़रूर का सेंस आता है, श्योर हो कि वो इस समय खेल रहा होगा, ठीक है, तब तो आप क्या करेंगे, मस्ट बी का यूज़ करेंगे। यहाँ पर खेल रहा है और इन सेंटेंसेस में स्लीपिंग हो गया है, तो आप यहाँ पर कर, कर लें इसको सो रहा होगा, ठीक है, सोना कर लें, यहाँ पर सो रहा होगा मतलब वह सो रहा होगा इस वक्त, प्रेजेंट टाइम में आप पॉसिबिलिटी दिखाते हैं तो आप ऐसे बनाएंगे, he must be sleeping at this time, यानी इस वक्त वह सो रहा होगा, तो ज़रूर का सेंस आएगा तो आप मस्ट बी का यूज़ करेंगे। अगर आप पॉसिबिलिटी दिखाना चाहते हैं प्रेजेंट टाइम में कोई आ, कुछ इस समय काम कर रहा होगा, आप अनसर्टेनिटी दिखाना चाहते हैं, ठीक है, आप कंफर्म नहीं है तो आप इस तरीके से बनाएंगे he would be sleeping at this time, यानी कि इस वक्त वह सो रहा होगा। अगर इससे थोड़ी पॉसिबिलिटी कम है तो मे बी का यूज़ कर देंगे और ना के बराबर है तो माइट बी का यूज़ कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर must be, would be, may be, might be का यूज़ कर दिया गया है। संभावना को दिखाने के लिए आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा संभावना मस्ट बी यानी कंफर्म है, ठीक है, कि वो इस वक्त ज़रूर सो रहा होगा, ये वाली फीलिंग आएगी ना, तो मस्ट बी लगाएंगे। और पॉसिबिलिटी would be, इसके बाद would be आ जाता है, फिर इससे नीचे मे बी हो जाता है, फिर माइट बी ना के बराबर, शायद ही वो इस वक्त सो रहा होगा या शायद वह सो रहा होगा, तो may be sleeping at this time. तो मुझे लगता है इस तरीके से आपने ये जो कंपैरिजन मैंने बताया है तो would be का आप यूज़ समझ गए होंगे। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाकर कोई प्रेजेंट टाइम में कुछ कर रहा होगा, अगर हमको संभावना दिखानी होती है तो would be का यूज़ करते हैं। Would be के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग जाती है तो कर रहा होता, तो ऐसे वाक्य ता तेती का अगर सेंस आता है ना तो वो कंडीशनल में चले जाते हैं, ठीक है। कर रहा होता, कर रहा यहाँ पर था कि कर रहा रहा होगा, कोई कर रहा होगा इस वक्त कोई काम, तो अब यहाँ कर रहा होता, ता से एंडिंग हो रही है, ठीक है, तो कंडीशनल वाक्य बन जाएंगे। कंडीशनल टाइप टू है ये। प्रेजेंट में रहकर प्रेजेंट की कल्पना की जाती है इनमें, जैसे कि ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर हैड या वर और we to, यानी कि पोजीशन में आप इफ़ के बाद इफ़ वाले सेंटेंस, if वाले क्लॉज में हैड लगा देंगे और यहाँ पर were as a be verb use करेंगे। वर का जैसे मैंने बताया कोई भी सब्जेक्ट होगा उसके साथ वर्ब का, वर का और जो वर्ब होगी ना वो वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज़ होगा, क्योंकि यहाँ पर सिंपल पास्ट की बात होती है। और यहाँ पर would be और वर्ब के साथ आईएनजी लग जाएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ, कोई इस वक्त कोई काम कर रहा होता इस सेंस में। अब सेंटेंस से आप अच्छी तरह समझ पाएंगे, जैसे कि अगर उसके पास पैसे होते, अब यहाँ पर पोजीशन वाला सीन है, हेड का यूज़ होगा। अगर उसके पास यानी किसी के पास कुछ है ना, ये सेंस जा रहा है तो हेड वाला आएगा, यहाँ पर हेड लिखा है ना, तो अगर उसके पास पैसे होते, if he had money, तो पहला इफ़ वाला सेंटेंस बना लिया, होते तो वो क्या करता, वह कार खरीद रहा होता, इस वक्त कोई काम कर रहा होता। यहाँ पर कंडीशनल में कंटिन्यूटी को बताया जा रहा है, तो इफ़, तो क्या होता, if he had money he would be buying a car, वो इस वक्त कार खरीद रहा होता, जब कंडीशन रखी जाती है ना उस वक्त की बात है। तो यहाँ पर हम प्रेजेंट में ही, प्रेजेंट में ही कल्पना करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने बताया है कि प्रेजेंट में रहकर प्रेजेंट की कल्पना की जाती है, इस सेंस में प्रेजेंट में रहकर प्रेजेंट की कल्पना की जाती है, लेकिन ये काल्पनिक वाक्य है, ठीक है। यदि मैं लॉटरी जीतता, यदि मैं लॉटरी जीतता, प्रेजेंट में मैं सोच रहा हूँ कि if I won the lottery, won हो गया क्योंकि मैंने बताया तीन तरीके से वाक्य बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म, अगर वर्ब आएगी तो सेकंड फॉर्म आएगी।
If I won the lottery तो मैं क्या करता, तो एक घर खरीद रहा होता। I would be buying a house, तो would be बाइंग आप समझ रहे होंगे कोई काम कर रहा होता प्रेजेंट में, और ये काल्पनिक वाक्य है, काल्पनिक सिचुएशन आएगी ना तब। If I were 25, अगर मैं 25 का होता, वर है यहाँ पर स्टेट ऑफ बीइंग की बात हो रही है, कंडीशनल सेंटेंस है, इसलिए आई के साथ वर का यूज़ हुआ है, वॉज का यूज़ नहीं हुआ है, ये फिक्स्ड स्ट्रक्चर है। I would be travelling the world, तो मैं क्या कर रहा होता, मैं संसार घूम रहा होता अगर मेरे, मैं 25 का होता, 25 साल का, ठीक है। If I had money, अगर मेरे पास क्या होते, पोजेशन की बात है, मेरे पास पैसे होते और कंडीशनल सेंटेंस है, इफ़ से शुरू हो रहे हैं, तो मैं क्या करता, I would be buying a laptop, तो मैं लैपटॉप खरीद रहा होता अगर मेरे पास पैसे होते। तो ऐसे वाक्यों में कल्पना की जा रही है और मैं कुछ होता तो कुछ कर रहा होता, इस तरीके से। तो मुझे लग रहा है समझ में आ रहा होगा, तो धीरे धीरे करके समझ में आएंगे कॉन्सेप्ट। अगला यूज़ देखें वुड का, क्या सिचुएशन है, would be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। हम वुड का यूज़ करते हैं ना पास्ट रिपीटेड एक्शन के लिए, तो किया जाता था का सेंस निकलेगा। वुड के, अ, वुड में जब सिर्फ वुड होगा ना तो ता था ती थी ते थे ये वाली फीलिंग आती है, इस तरीके से हिंदी के वाक्य की एंडिंग होती है। लेकिन बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाती है ना, तो उसी सेंटेंस का, यानी पास्ट में कोई काम किया जाता था ना मेरे द्वारा, तो पैसिव में जब बनाएंगे तो किया जाता था के सेंस में हम यूज़ करते हैं। तो आप ये देखिए सेंटेंसेस तब समझ में आएगा। तो पैसिव सेंस जा रहा है would be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और जो पास्ट रिपीटेड एक्शन वाले सेंटेंसेस बनाते हैं ना उन्हीं का पैसिव। जैसे कि I would play the piano, मैं पियानो बजाया करता था, एक्टिव में है। अब इसी को मैं जब पैसिव में बनाऊंगी ना तो would be प्लेड हो जाएगा, यानी बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ हो जाएगा वुड के बाद। जैसे कि I would play the piano, मैं पियानो बजाया करता था, ये किया करता था पास्ट में काम। तो यहाँ पर हम इसको पैसिव में बनाएंगे तो the piano would be played by me. तो मुझे लग रहा है समझ में आ रहा होगा। तो एक्टिव बनेगा तो पैसिव भी बनेगा सेंटेंस का। अब यहाँ पर देखें I would play football, मैं फुटबॉल खेला करता था, एक्टिव में है। अब इसको पैसिव में बनाएंगे तो फुटबॉल, इसको पहले ले आएंगे, football would be played, would be played, तो would be के साथ वर्ब की third form, football would be played by me, मेरे द्वारा फुटबॉल खेली जाती थी, कोई काम किया जाता था। I would be beaten, और इसी के पैसिव में है, जैसे कि मुझे मारा जाता था, I would be beaten, I would be insulted, मुझे इंसल्ट किया जाता था, तो would be वर्ब की थर्ड फॉर्म। समझ में आ गया होगा जो पैसिव में बनाते हैं, पास्ट रिपीटेड एक्शन वाले जो सेंटेंसेस है उनको एक्टिव से पैसिव में कन्वर्ट करते हैं। तो इस तरीके से would be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाती है, ये यूज़ है। अब अगला देखिए would have के साथ, would have, would और वुड के साथ हैव लग जाता है तो क्या सेंस निकलता है, चुका होता या लिया होता। तो ता ते ती वाला सेंस निकलता है ना, तो आप झट से समझ जाएं कि यहाँ पर कंडीशनल की बात हो रही है। तो ये टाइप थ्री कंडीशनल सेंटेंसेस है इमेजिनेशन वाले।
चुका होता या लिया होता, इस तरीके से सेंस निकलता है। जैसे कोई काम कर चुका होता या मैंने कर लिया होता, इस तरीके से। अब यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर क्या है, इफ़ से शुरू होंगे, कंडीशनल है तो पहले, पहला जो होगा ना, जो शर्त रखी जाएगी, कंडीशन रखी जाएगी, वो पास्ट परफेक्ट में होगा। यानी कि पास्ट परफेक्ट में मतलब यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ होगा हेड के साथ, हेड के साथ वी थ्री का यूज़ होगा, वही तो होता है ना पास्ट परफेक्ट। फिर नेक्स्ट जो रिजल्ट होगा ना वुड वाला, तो वहाँ पर would have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी। ये टाइप थ्री वाले कंडीशनल सेंटेंसेस है, तो ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए हैं। अगर वो आते हैं ना तो ये आप इजीली समझ जाएंगे। जैसे कि यदि उसके, यदि उसने पैसे बचाए होते, यदि उसने पैसे बचाए होते यानी बचा लिए होते, तो if he had saved money, तो हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। यदि उसने, अगर उसने पैसे बचाए होते, कंडीशन रखी जा रही है, पास्ट की ही कंडीशन है, ठीक है, पास्ट का ही रिजल्ट है, कल्पना की जा रही है, यदि उसने पैसे बचाए होते, if he had saved money, तो आज एक नई कार ले चुका होता। क्या काम कर चुका था? एक नई कार लेने का। तो he would have bought, would have के साथ वर्ब की third form, he would have bought a new car, he would have bought a new car. तो समझ में आ रहा होगा, ठीक है। Would have verb की third form, had plus verb की थर्ड फॉर्म। तो इस तरीके से ये कंडीशनल का स्ट्रक्चर होता है। टाइप थ्री वाले सेंटेंसेस है, यहाँ पर would have verb की थर्ड फॉर्म का इस तरीके से यूज होता है। अब देखिए, इफ़ आई हैड स्टडीड, अगर मैंने पढ़ाई कर ली होती, कर चुकी होती पास्ट में, तो I would have passed the exam, तो मैं एग्ज़ाम परीक्षा पास कर चुकी होती या कर ली होती। If you, if you had asked him, अगर तुमने उससे आ, पूछा होता, अगर तुमने उससे पूछा होता, पूछ लिया होता, ठीक है, तो he would have helped you, तो वो क्या करती, तुम्हारी मदद कर चुकी होती या कर दी हो, कर ली होती, तुम्हारी मदद कर दी होती, तो कर चुकी होती या कर ली होती, कैसे भी आप एंडिंग कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया अभी पहले। तो would have के साथ, हैव के साथ हेल्प्ड यहाँ पर थर्ड फॉर्म है। यदि तुमने उससे पूछा होता, पूछा होता तो वो तुम्हारी मदद कर चुकी होती, पास्ट में ये काम कर चुकी होती, मदद करने वाला पास्ट में ही पूछा होता। तो इस तरीके के वाक्य में would have के साथ वी थ्री लगता है कंडीशनल वाले। अब देखिए would have का चुका होगा, अब यहाँ पर होगा, ठीक है, तो होगा के सेंस में यहाँ पर चुका होगा, तो प्रेजेंट और पास्ट पॉसिबिलिटी के लिए हम would have का यूज़ करते हैं, प्रेजेंट और पास्ट पॉसिबिलिटी के लिए। जैसे कि यहाँ पर है वह अब तक खेल चुका होगा, प्रेजेंट में, प्रेजेंट में हम पॉसिबिलिटी कर रहे हैं कि वो अभी हम घर पे बैठे-बैठे अंदाज़ा लगा रहे हैं, हम संभावना जता रहे हैं कि he would have played by now, यानी अब तक वो खेल चुका होगा, तो या अब तक वो वहाँ पहुँच चुका होगा, इस तरीके से। तो would have के साथ प्लेड यहाँ पर थर्ड फॉर्म है। Would के साथ अगर हैव आ जाता है फिर जो भी वर्ब आएगी ना वो तो थर्ड फॉर्म में आएगी। तो ये प्रेजेंट में हम पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं। और सेंटेंसेस देखिए, he would have studied by now, यानी अब तक वह पढ़ चुका होगा, पढ़ लिया होगा, ठीक है, पढ़ चुका होगा। He would have slept by now, अब तक वो सो चुका होगा। प्रेजेंट में संभावना दिखाई जा रही है। He would have eaten by now, अब तक उसने खा लिया होगा, खा चुका होगा। अब देखिए यहाँ पर कल्पना की जाती है कंडीशनल वाले वाक्यों में भी would have का यूज़ होता है। कैसे? If I had come home earlier, अगर मैं पहले घर जल्दी आ चुका होता, आ लिया होता ना, आ चुका होता, तो I would have gone to party, तो मैं कल्पना करता हूँ तो मैं क्या करता, मैं पार्टी में जा चुका होता। अगर मैं जल्दी आ चुका होता तो मैं पार्टी में भी जा चुका होता, ठीक है, जा गया होता इस तरीके से, या जा चुका होता। तो आप जैसे भी आपको सही लगे। अब यहाँ पर पोजीशन वाला देखें, if I had had money, अब यहाँ पर ये जो हैड है ना, ये वाला हैड, दो बार हैड आया ना, ये हैड और आप देख रहे हैं ये हैड, इस हैड के बाद में हमको वी थ्री चाहिए। यहाँ पर कम लिखा है, ठीक है, कम की सेकंड फॉर्म केम और थर्ड फॉर्म कम होती है। यहाँ पर क्या है, has have, has have possession वाले में हैज़ हैव फर्स्ट फॉर्म, फिर हैड सेकंड और हैड थर्ड फॉर्म। तो इस तरीके से यहाँ पर दो बार हैड आया है। If I had had money, अगर मेरे पास पैसे होते तो I would have bought a car, तो मैं कल्पना करता हूँ कि मैं क्या खरीद चुका होता, एक कार खरीद चुका होता। तो would have bought यहाँ पर, would have gone यहाँ पर, तो would have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ होता है कंडीशनल वाले सेंटेंसेस में, कल्पना वाले सेंटेंसेस में। और प्रेजेंट में जब हम हम क्या करते हैं, पॉसिबिलिटी दिखाते हैं, तो चुका होगा के सेंस में यहाँ पर हम would have का यूज़ करते हैं। चलिए अब नेक्स्ट यूज़ देख लेते हैं। तो अधिकतर आपको कंडीशनल यूजेस Would के बहुत ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए इस बेस को भी मजबूत करना पड़ेगा। अब यहाँ पर है would have to या would have had to, दोनों का ही यूज़ कर सकते हैं। हैड भी लगा दें तो भी चलेगा या would have to, ठीक है। जैसे has to, have to, will have to, इनका यूज़ करते हैं ना हम। कोई काम करना पड़ता है प्रेजेंट में, कोई काम करना पड़ा होगा फ्यूचर में, कोई काम करना पड़ा पास्ट में, तो had to, has have to, उसी सेंस में हम would have to का यूज़ करेंगे। तो इसका मीन क्या निकलेगा, would have to का यूज़ करें या फिर आप would have had to का यूज़ करें। कुछ करना पड़ता, तो ता से एंडिंग हो रही है, और पड़ जाता, कुछ करना पड़ता या कुछ करना पड़ जाता, ता से एंडिंग हो रही है, तो ठीक है। ये कंडीशनल वाले सेंटेंसेस हैं, इनमें ता ते ती का ही सेंस आपको मिलेगा। जैसे सेंटेंस है, अगर वह, अगर वह यहाँ आती, अगर वह यहाँ आती तो मुझे बोलना पड़ जाता, तो मुझे क्या काम करना पड़ जाता, बोलने का काम, would have to. अगर वह यहाँ आती तो she had come here, तो यहाँ पर हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म इफ वाले सेंटेंसेस में, ये सेंटेंस में ये यहाँ पर फिक्स स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये पार्ट थ्री वाला कंडीशनल सेंटेंस है, यानी टाइप थ्री वाला। If she had come here I would have, I would have to talk या I would have had to talk, तो दोनों का आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बताया would have to या would have had to, दोनों का यूज़ कर सकते हैं, किसी का भी, ठीक है। अब ये काम करना पड़ जाता, तो यहाँ पर पड़ जाता से एंडिंग हो रही है। अब अगला देखिए, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी होती, if you had not listen to me, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी होती या आप मुझे सुना नहीं होता तो तुम्हें रोज़ खाना बनाना पड़ता, तो तुम्हें तो क्या करना पड़ता, तुम्हें रोज़ खाना बनाना पड़ता। यू यहाँ पर लिखना है, would यहाँ पर मिस है, तो would have to cook food every day, would have to cook food every day, would लगा दे, would have to लगा दें या would have यहाँ पर हैड भी लगा सकते हैं। तो यू के बाद में आपको क्या करना है, सब्जेक्ट के बाद में would लगा देना, जैसे यहाँ पर है। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी होती, if you had not listen to me, तो तुम्हें रोज़ खाना बनाना पड़ता, ये काम करना पड़ जाता। You would have to cook food every day. तो पास्ट में कोई कल्पना की जा रही है, ठीक है, इस सेंस में आप यूज़ कर लेंगे। अब अगला यूज़ देखें यहाँ पर would have to, करना पड़ता होगा। ये तो अभी तो हमने कंडीशनल में देखा, अब हम पॉसिबिलिटी के सेंस में देखेंगे प्रेजेंट और फ्यूचर की। would have to यानी करना पड़ता होगा, करना पड़ता होगा प्रेजेंट में, और फ्यूचर में हम संभावना दिखाते हैं। जैसे कि तुम्हें रोज़ बनाना पड़ता होगा, मतलब खाना बनाना पड़ता होगा। You would have to cook food every day, तुम्हें रोज़ खाना बनाना पड़ता होगा। You would have to cook food every day. ये हम क्या दिखा रहे हैं यहाँ पर, पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं, संभावना प्रेजेंट टाइम की। उसे रोज़ खाना बनाना पड़ता होगा, तो यहाँ पर भी सेम, यहाँ पर खाना आ गया है, तो यहाँ पर आप कपड़े लिख लें, क्योंकि यहाँ पर मैंने क्लोथ्स की बात की है, तो उसे रोज़ कपड़े धोने पड़ते होंगे, इस तरीके से। He would have to wash clothes every day, उसे रोज़ कपड़े धोने पड़ते होंगे। तो यहाँ पर भी संभावना दिखाई जा रही है, he would have to wash clothes every day, कोई काम रोज़ाना करना पड़ता होगा, ऐसी संभावना दिखाते हैं ना, तो हम would have to का यूज़ करेंगे और सेंस निकलेगा करना पड़ता होगा, कोई काम करना पड़ता होगा। तो इस तरीके से पॉसिबिलिटी के लिए आप would have to का यूज़ करेंगे। अगर हम इसी को फ्यूचर में जैसे बताते हैं ना, कंपल्शन के सेंस में, यानी कि अनिवार्यता के लिए उससे कपड़े, इसे बोलेंगे उसे रोज़ कपड़े धोने पड़ेंगे या होंगे, तो he will have to wash clothes every day. तो यहाँ पर विल हैव टू का यूज़ होगा अगर अनिवार्यता दिखाई जाएगी। लेकिन आपको जब पॉसिबिलिटी की बात करें ना, वो आपको ध्यान रखना है। पॉसिबिलिटी के सेंस में आप would have to का यूज़ करेंगे, यानी कि किसी को कोई काम करना पड़ता होगा के सेंस में प्रेजेंट या फ्यूचर में। फ्यूचर में दिखाएंगे तो हम विल हैव टू का यूज़ करेंगे, और प्रेजेंट में जब पॉसिबिलिटी दिखाते हैं तो हम यूज़ करते हैं would have to का। नेक्स्ट यूज़ देखें, would have had to करना पड़ता होगा पास्ट पॉसिबिलिटी के लिए। would have had आ गया ना हैव के बाद, तो ये पास्ट पॉसिबिलिटी को दिखाता है। आपको रोज़ खाना बनाना पड़ा होगा, यानी कोई काम आपको पास्ट में करना पड़ा होगा, ऐसी संभावना दिखाने के लिए। You would have had to cook food every day, इस तरीके से। आपको रोज़ कपड़े धोने पड़े होंगे पास्ट में, यानी कि कोई काम करना पड़ा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहचानेंगे कैसे, पड़ा और होगा। यहाँ पर पड़ा आ का सेंस आ रहा है, फिर होगा, यानी कि पास्ट की बात हो रही है। यहाँ पर ता होगा, पड़ता होगा, कोई काम करना पड़ता होगा, तो प्रेजेंट की बात हो रही है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अब अगला देखें, आपको रोज़ कपड़े धोने पड़े होंगे पास्ट में, पास्ट की possibility. You would have had to wash clothes every day, आपको रोज़ खाना बनाना पड़ा होगा। You would have had to cook food every day, तो हैव के बाद में एक हैड और बोलना है आपको। तो इस तरीके से पास्ट पॉसिबिलिटी के लिए आप would have had to करना पड़ा होगा के सेंस में यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर देखिए would have had to एक और यूज़ है, कुछ करना ही पड़ता या करना पड़ जाता, कल्पना के सेंस में। सेम यही कंडीशनल में हम यूज़ करेंगे, पॉसिबिलिटी में यूज़ कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर कंडीशनल में आ जाएगा, कुछ करना ही पड़ता या करना पड़ जाता। तो यहाँ पर हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ होगा, would have had to का यूज़ होगा। ये जो अगला जो क्लॉज है ना उसमें इफ़ वाले में हैड we three का यूज़ होगा। जैसे यदि तुमने खाना नहीं बनाया होता तो मुझे बनाना पड़ जाता या पड़ता, अगर तुमने नहीं बनाया होता तो if you had not cooked food I would have had to cook, I would have had to cook. तो इस तरीके से बना लेंगे। यदि उन दिन, यदि उस दिन, यदि उस दिन तुमने मुझे पैसे नहीं दिए होते, if you had not given me money that day, तो मुझे अपनी कार बेचनी पड़ जाती, तो कार को बेचने वाला काम करना पड़ जाता, तो I would have had to sell my car. तो कोई काम करना पड़ जाता, कोई काम करना पड़ जाता, कंडीशनल में इस सेंस में आप would have had to का यूज़ करेंगे, जो सेकंड क्लॉज होता है ना रिजल्ट वाले में। तो इसके लिए कंडीशनल आने ज़रूरी है, नहीं तो थोड़ा सा आपको टफ लगता है। would have had पास होता, पास्ट में कोई चीज़ आपके पास होती के सेंस में, ये भी कंडीशनल में आता है। तातेती का सेंस मतलब कंडीशनल की बात हो रही है।
I would have had a car, मेरे पास कार होती। तो यहाँ पर एक कंडीशनल सेंटेंसेस भी आप आगे जोड़ सकते हैं, मैंने शॉर्ट में बताया है। I would have had a laptop, मेरे पास लैपटॉप होता, ठीक है, पास्ट में कल्पना करते हैं, ये भी कंडीशनल में ही आएगा। अब सेम ऐसे ही would have been का किया जा चुका होगा, किया जा चुका होगा कोई काम पैसिव में यूज़ करते हैं हम। यहाँ पर हैव के बाद बी की थर्ड फॉर्म है बीन, जैसे कि कमरा साफ किया जा चुका होगा, room would have been cleaned. तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखाई जा रही है, would have been cleaned, यहाँ पर थर्ड फॉर्म है, पॉसिबिलिटी है और ये पैसिव में सेंटेंस है, कोई काम किया जा चुका होगा। Match would have been played, match खेला जा चुका होगा, would have been played. Computer would have been repaired, computer repaired किया जा चुका होगा, कोई काम कर दिया, कर दिया जा चुका होगा इस सेंस में, किया जा चुका होगा इस सेंस में would have been, और फिर आपको वी थ्री लगानी है, यानी कि इसको हमने पैसिव बनाया है। अब would have been यानी होता, अब ये कंडीशनल में आ गया। पास्ट इमेजिनेशन, पास्ट इमेजिनेशन के लिए, कल्पना के लिए would have been, जैसे कि यही स्ट्रक्चर फॉलो होगा, हैड इफ वाले, इफ वाले क्लॉज के साथ हैड के साथ वी थ्री आ जाएगा, यहाँ पर would have been फिर ऑब्जेक्ट आ जाएगा। पास्ट इमेजिनेशन, पास्ट कल्पना, यानी कि कोई कुछ होता के सेंस में, यहाँ पर ऑब्जेक्ट आएगा, would have been के बाद कोई वर्ब नहीं आएगी। यदि तुमने पढ़ाई की होती, इफ़ यू हैड स्टडीड, तो तुम क्या होते, आज एक टीचर बन गए होते। तो कल्पना की जा रही है पास्ट में ऐसा किया होता तो ये रिजल्ट निकलता, you would have been a teacher today, आज तुम एक टीचर होते। तो हम कल्पना भी तो करते हैं ना डेली लाइफ में, तो ऐसे वाक्य would, would को लेकर बनाए जाते हैं। तो would have been के बाद में यहाँ पर टीचर का सेंस आ रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट आ रहा है, कोई वर्ब नहीं आएगी, कोई काम नहीं आएगा, विदाउट वर्ब वाला ये वाक्य है would have been वाला। और यहाँ पर देखा would have been के साथ वी थ्री लगा है तो इसको पैसिव में किया गया है, तो समझ में आ रहा होगा ये गागेगी का सेंस है। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखाई जा रही है, यहाँ पर कंडीशनल आ गया, होता होती यानी ता तेती के सेंस में कंडीशनल आ जाता है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। You would have been, अब इस तरीके से और भी बना सकते हैं। पहले तो कंडीशन जोड़ दें, जैसे यहाँ पर इफ़ को लेकर कोई कंडीशन यानी कोई शर्त बना दी, शर्त, शर्त बोल दी या शर्त लिख दी, उसके बाद आप रिजल्ट लिखेंगे you would have been a doctor, तुम डॉक्टर होते पढ़ाई की होती। You would have been a cricketer, तुम एक क्रिकेटर होते अगर पढ़ाई की होती या खेला होता अच्छा। You would have, you would have been an actor, तुम एक्टर होते। तो इस तरीके से आप सेंटेंसेस बना लेंगे। तो उम्मीद है कि बहुत सारे यूजेस आपने यहाँ पर सीखे would have के, would के कभी हैव लग रहा है, कभी वी थ्री पैसिव में, एक्टिव में, कंडीशनल सेंटेंसेस में, प्रेजेंट पॉसिबिलिटी में। तो एक बार तो समझ में नहीं आता, लेकिन धीरे-धीरे करके जब आप अपने डाउट क्लियर करते रहते हैं तो समझ में आता है, धीरे-धीरे करके और बार-बार प्रैक्टिस करने से।